नमस्कार दोस्तो आप का हमारे यूट्यूब चैनल शुक्राज मशींदी कंपणी नानक ना मशींदी कंपणी अन्महों में थे अफिस सवागत है आज मैं आपको अपनी फैक्टर इमें लेक्र रहा हूं नानक ना मशींदी कंपणी आप देख सकते हैं डेक्टे बोरड लग नैपकेन वायर नेल स्क्रूड बार्बर वायर किसी भी टाइब की मशीन चाहिए आप ले सकते हैं हमारे से आज हो मैं आपको अंदर लेके जलता हूं भी फैक्टरी में मशीन के बारे में बताता हूं और ओफिस भी दखाता हूं आपको आज आगे आगे कि दोस्तों यह मरा ओफिस है अब देख सकते हैं कि दोस्तों किसी ने कोई भी मिशीन लेनी है अब भी सार में आके मारी फैक्टरी विजिट कर सकता है और फिस विजिट कर सकता है उसको कोई भी मिशीन देखनी है कोई भी मिशीन का ओडर करना है तो अब जब मर जी आके मारी आपने वीडियों में आपको और भी मिशीन के जानकारी देता हूँ वीडियो को लास्त जूर देखना और चैनल को सब्स्राइब करो वीडियो को लाइक और शेर जूर करना में दोस्तों आपके लिए मैं रोग नए बिजनेस आईट्यास लेकर आता रहता हूँ आज मैं आप आइडेस लेके आज इसको आपकर के असानी से एंसे पंदरह जारी से चमा सकते हैं यह आपको देख सकते हैं सबी हो यह मेड़ी सब्सक्राइब पड़ी जी बहुत बटी तो आज मैं आपको इस बिजनेस के बारे में सारी जानकारी मशीन कैसे लेनी है कि यूट मारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेर भी बिजकरें तो दोस्तों सबसे पहले मैं मशीन दिखाऊंगा एक आदी इंची से लेके चार इंची तक कील बनाती है कांटी कहते हैं जिसको ते साथ में फोटो दिखा रहा हूं आपको यह बनाएगी ऐसा प्रड़क्ट बनाएगी वार नेल मेंकिंग वार नेल इसमें फुली आटमेटिक मशीन आप देख सकते हैं वार स्टेंड है कितना हभी वार स्टेंड है जो आम कोई भी आप दोगोगे अब कोई भी आपका संप लागएउद की मेनिफैक्चरींग है अब देख सकते हैं कि अधर लोकुल संप्लिए चिए तो यह स्टेंगा ना कर देगा नेल जो universities से मिले गी और इन फ्यूचरविस भी यह सबसेबसे बैस् кус pictured तो आप देख सकते हैं यह वायर स्टैंड आपक लोगा फोटा रोल रखना है इसमें आपने यहां पर रकना है इसके उपर यहां पर इंसर्ट होएगा पस अउटमैटिक बन के किरता जाएगा तो यह आपका एक मशीन में कील लेडिय हो जाता 4 उसले को बढूरिंट जा जाया हम कि मशिनी 2,3,4, 5,6 इअ एलग ऐसे मोडल अगर अगर आपनीो आपने सभी टाइप के कील तो भार नेल में एक मारने प्रसपश में इसमें लगा है ,riosना मिजिनी जाओ लगाओ तो अभी हम नेक्स मशीन पर जाते हैं इसमें जैसे वायर नेल जब बन जाते हैं तो इसको पॉलिशिंग डरम में डालते हैं जिसे जो रस लगा होगा कुछ भी होगा ओयल लगा है रस लगा है तो वह सारा रमूव हो जाएगा से उपर इसको आप दो तरीके से बे सकते हो इ ख मरी हो तो आप यदे हश लगा बैसे जिए जो ह蟏र ईजो तो आप इसको इसको वायर आती है है कि वायर होटी तो इसके वायर एंगी तो सब से सस्ति अप्रघपूर इंगे यह सब से मिले पाहन से वायर ले सकते हैं और Korosht जाता जाएगा दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया है फुली आटमेटिक मिशीन है देखे जैसे वीडियो में वायर लगा दिया है तो आटमेटिक पर श्कील बनके नीची से गिरता जा रहा है बस हमने कुछ नि करना इसमें काम जादा एक रोल स्वायर स्टेंड में रहके लगा देना है मिशीन में तो आटमेटिक बनके निकलता जाएगा जैसे मैं वीडियो में दखा रहा हूं आपको देखो वायर स्टेंड के ओपर रोल लगा हुआ है इनमें ट्रेयल के लिए इसे रोल लगाया है चोटा सा तो बड़ा रोल भी लगा सकते हो रोल लगा कर वायर डालो आटमेटिक बनके की निगलता जाएगा फुली आटमेटिक मशीन है अभी हम नेक्स मशीन पर आ रहे हैं यह दो मशीन का सेट होता है जैसे यह दोनों मशीन बड़ करेंगे तो प्ड़क्ट बनेगा जो सबसे पहले बात करें किस मशीन की यह हैडर मशीन है अपने स् अटा है माइनस साइन ओता है लकी यह वाला होता है यह टो फड़ते जिस पहें तो यह जो हैड बनेगा हैसमें बने इसमें पर चैसे ताइप का यह यह चायर लगेगा आगे टाल दो हैड़के गिरता जाएग इसमें आपका बंजाएगा हैड बन जागा कोई भी बनाना, इसमें जो अगर माइनस गराही के बताई कि अफ़ माइनस diva लग जी कोई कोई ब ब्राइब लानने के पनानाए इसे में वी टीक अपना घंया पेडल कि मशीन गर जाए इसमें इसके कि पुरीएगी तो खुरी नगता है वाइब्रेटर बिचल नुद पिकुल पुर्टो अगता है जो बिच्छी बनेका है यहादर से उसको बस उचाएकर वाइब्रेटर में डाल तो इस ने हो किसी भी टाइबिच करनी है आपने कोई पी टाइब चूड़ी डालनी यह तरिद करनी है किसी भी टाइप की आपके करनी है तो जैसी आप डाय लगाओगे वैसी थ्रेडिंग करके मशीन निकाल देगी तो इन दोनों मशीन को लगा कि आप किसी भी टाइप का स्क्रीव ना सकते हो चोटे से लेके बढ़ा तक किसी भी टाइप का कोई भी टाइप हो जैसे शी कठी मशीन अज इसलिए दिखा रहा हूं कि दोनों सिमिलर बिजनस हैं तो अब दोनों मशीन से कठी भी लगाओगे तो क्योंकि आपने जो प्रड़क्ट बेचना है आपका कस्तमर एक ही होगा बेचने माला जैसे वायर नेल भी एक है आपका होलसेलर लेगा स्क्रूर भी वह प्रड़ा फीड कर देनी है मशीन आटमेटिक स्क्रूब नहीं जाना है है वशीन में सबसे पहले स्क्रू बनता है उसमें हैट बन जाएगा और स्क्रू बन जाएगा देखो एक नेक्स मशीन में डलती जैसे मैंने आपको बताया पहले देखो कितना बढ़िया है बना सकते हैं कि इसके बाद येंट जाएगा पॉलिशिंग डॉम की वीडियो दिखाता हूं महिने के पोशो पहलेस में इसको अपने 10-10 minutes को तस्मियृट आपणे गुमानेके यहाइक पिरे जाएगा निकल गया है अब यहाइगा रूं यह वायव्ट एसस्ट्म लगा हुआ और वाइब्रेटर में याज से पने स्क्रू डाला है कि यह सेंपल के लिए एक लिए जह से यह विए ब्रश के यह सकते हैं अब वाइब्रेटर को इत्लक्रेटर में जा रहा है जब यह अक्षैनच legislature में। आप देख सकते ही कैसे स्क्रू गूम रहे हैं जैसे अभी देखो यह आगे आगे हैं फीटर में यह स्क्रू आसे लाइन में बर कर पूरे हो गए है पीशे वाइबरेटर जैसे बंद हो जाता है जैसे लाइन में अगर बर जाएगा पूरे स्क्रू बर जाएगा तो पीशे व वाइब्रेटर में डालना है, फुली आटमेटिक मिशीन ने खुद काम करते रहने हैं, इसमें लेबर की बहुत कम जुरुरत होती है, एक स्किल्ड आदमी हो, एक हलपर हो, तो सारी मिशीन से अपरेड कर लेता है, खुदी, फुली आटमेटिक पर स्कुरू बनके अब निकल मिशीन है, कोई भी आदमी चला सकते है इसको, बहुत इजी परसेसर, यह कुछ आपको मैं रनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ, यह देखी जैसे रनिंग सेटप लगा हुए पूरा, यह कंप्लीट इसने 10-20 मिशीन लगा हुई है, यह और सेटप लगा हुई है, इसमे कितने बडी ही क्वॉल्टी में बनता है यह देखेँ रोल त्रैड में भी ड्रैवल स्क्रूव बनके निकल रहा है, यह दिखो आप 2 प्लांट लगा हुए, इसमें आपने ही ड्रीटमेंट लगा हुए, जो आपने बट्थी वाला बोलं बर्नल वाला, वी प्लांट लगा ह यह देखो कितनी मशीन लगे हुई है नेक्स में आगे चलता हूँ आपको यह पॉलिशिंग ड्रम होता है तो इसका काम है पॉलिश करना यह स्कुरू का सैटप ले रहे हो वायर नियल का सैटप यह दोनों में मस्त है अगर आप दोनों सैटप ले रहे हो तो यह आपकी यह त यह दो प्रस प्रस लगा वाइल लगा होगा वायर नेल बस एक मशीन में रैडी हो जाएगा इसमें आप डालो गए तो बस यह दाव गंटा इसमें जैसे कि महोगे 500 kg कपैस्टी का ड्रम है इसमें अपने वायर नेल डाल दिया तो लकडी के ब्रादे के साथ पॉलिश हो के यहां से बार गिर जाएगा वस उसको अपठा ओ बोरी में डालो पैकर के बे सकते हो यह दबी बॉक्स में डालनी है और अगर वाली में यह यूज होता है जो हैडर से मिटील बनेगा जो भी सबसे पहले इसमें जाएगा एडर से मिटील बनके पॉलिशिंग ड्रम में हुझते हैं तो सबसे पहले और अधिय काम काम आता है उसके बाद प्रेड़िंग में दालते हैं नेक्स M aham करदे यो को काम करना का कर दो कर इंद नगफ एक का मिचिन होता है यह सब तो उस तर फाल दर जा रहरे थो यह सब 흡़ी एक डिक्समर लगाँ और यह अगर आप बहुत बड़ी है काम है इसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन बहुत बढ़िया रहता है अगर आप लगा रहे हो अगर जो वायर नेल में आपका सानी से पर केजी के पीछे अपको 10-15 पर केजी के पीछे सानी से बच जाएंगे और अगर जिस्क्रिव वाल में जिसे ंne друзья WordPress 쓰 July Dwight और अगर 950 से 30 पर केजी के पीछे असानी से पर केजी के परर जाएंगे और केजी आपको जो प्रॉफिट के प्रॉफिट रहे अग़एंगा और घुः नेल को पर केजी के पीशे 10-55 पर केजी का पार जाएँ प्रॉः जी है तो मेंशें दोनों वायर नेल में लगता है वह only HB वायर होता है वायर नेल का simple process है बस रोल लगाओ वायर नेल में रोल लगाओ बनके निकल जाएगा पॉलिश करो पैक कर सकते हो वाली में होता है और स्कूर आपने बना लिए तो दो टाइप के बाद में भिगते हैं एक तो स्कूर बना लिए simple आपने पस सेल कर दिया और दूसरी टाइप हो एसको फोपर बलेक नियाएक कोटिंग वाम आप खीट र्याएर लगता है उसके विडियो दुखाता हूँ अभी इसमें स्क्रू यूडी हो गया फूरा रोल फ्रैर्यड से पानी होगे आदा गंटा डूम में हीट कर लिया को रने के बाद रूम में जाँ अच्छा पारणिटी निगने डाले खालने हैं तो गडिना हो जाएगा तो यह बर्णर लगा हुए नीचे उपर ड्रम गूम रहा है तो स्क्रू जैसे बनके रोल त्रैट से बनकर आएगा तो अकर ब्लैक कोटिंग करनी है आपने तो इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको बस बीस मिनिट आदा गंटा गुमाना है नीचे से हीट स वह हीट होने के बाद में बस आपने कटिं योईल में डाले यह तो यह चquiमिकल में डालो गे चुट लियर के और नेखे साइर निग और भी हो गाया है जाता हैban कोई भी आपिक होते है क्वीड कोटेश रहे Minister साइब्सेद्स पिर Óप कर लिए कोड़ी कोड़स चीठेने मेंेस नटीन लिए टैब कोई भी कलर नहीं करना तो सिंपल प्रोम रखना है बस बेरल में गुमाकियों स्क्वादा गंटा जिंग कोटिंग हो जाएगी जोस्तों यह देखिए आप यह लॉम टेल हैसे स्कुरू मशीन बनकिया है तो ऐसा दिखता है पहले ह इसको ड्रम में डालेंगे ड्रम में डालके वाश करते हैं पानी से तो यह पानी जो होता है रियस Yikesal हो कि एक वाश्य Commerce speaking कुछ ऐसा दिखेगगा यह जैसे एसी ड्रम जाल झाल है एक दैक्सक्राइज को डाल के कि करिये सब दालका थल्र में पर दाल करा दैस इसको पिर पानी में साफ करते घर जिसमें वे द्रम दाले नहाएगा थुлять तो एक पर के साफ करके जो जिन्क यह देखिए इन्होंने जो पहले जिंक हुआ हुआ है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो एसीड में डाल के लाए है उसको इसमें डाल देंगे इसक्र्यू को, इस जिंक का किया व्य निकाल दिया है इनोंने और जो दूसरा जो फिर से जिंक करना है Eu वह NEW डृम में डाल देगे चेट्र, अब जो जिंक पर पर धिखो पीशे प्लेट लगी यह घुट तो आदा गंटा आई एसे गूमता रहे गा आदे घंटे में 50 kg माल जिंक कर देते हैं अगर आपने सिर्फ जींग कोटिंग करनी आ तो यह इसे गूमने जो फोई जिंक हो गया तो ऐसे भी आप सेल कर सकते हूं अगर अगर आपने गौ गोल्डन कोटिंग करनी है तो इसको आपको गोल्डन कलर में डालना पड़ेगा यह दो को भी गोल्डन इनने कोटिंग करनी है तो गोल्डन कलर में डालेंगे देखिए आप गोल्डन कलर में डाला तो गोल्डन हो गया देखो स्कुरू सारा अगर आपने सिर्फ जिंग करना तो आप वैसे इसको सीधा ड्रायर में डालो वो जिंक रहेगा अगर और के कलर करना हो पर तो कलर वाले कैमिकल में डाल दो बस वो स्क्रूब बनके रेडी हो जाता है यह इसके बाद इन्होंने ड्रायर में डाल दिया है अब देखिए ड्रायर में डाल के बाद इसमें होता ह मार्केट में सेल कर सकते हैं बाकित आपको कोई और कोई बी जान कर सुछ चाहिए बिजनस के बारे में तो आप मारे नीचे दिएगे नंबर पे कॉल करके वाटसाइप मेसिज करके हमें मैसिज करो आपको मेशीन की बिजनस की कोई भी जानकरी चाहिए सभी मिल जाएगी मेशीन अगर आपने क्रेद नहीं है तो आप रीचे वाटसाइप मैसिज कीजिए हमें अपने डिटेल बेजिए आप पेमंट कर वाओ जो भी 30% अडवांस होता है आपको विदिन 10-15 डेस आपके यहां पर मिशीन डिलिवर हो जाएगी दोस्तो आपने मारी वीडियो लास्त रख देखी आपका बहुत बहुत धन्यवाद ठेंक यू पहली बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये ताकि नहींने बिजनेस आइडियास पहुचे सबसे पहले आपके पूर्ण